दोस्तों मैं YouTube पर जाता हूं, सर्च करता हूं thumbnail कैसे बनाएं, तो सबसे टॉप में मेरा वीडियो रैंक कर रहा है जिसमें 6 लाख से ज़्यादा व्यूज आ चुका है। दोस्तों अगले वीडियो मैंने आपको बताया था कि YouTube videos का thumbnail कैसे बनाया जाता है, लेकिन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube videos में thumbnail कैसे लगा सकते हो। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों को एक प्रॉब्लम हो रहा है कि उसको thumbnail लगाने का ऑप्शन ही नहीं मिल रहा है, तो आपको ऑप्शन भी मिलेगा और आपका thumbnail लगेगा भी। और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपका thumbnail नहीं लगता है तो आप इस चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अगर इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आपको YouTube से लेकर बहुत सारे वीडियोस मिलता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल स्क्रीन में। चलिए आपको लाइव यहां पर करके दिखाने वाला हूं कि आपको अपने YouTube videos में कैसे thumbnail लगाना है। यहां पर देखिए दोस्तों, लेकिन thumbnail लगाने से पहले आपको एक चीज बताता हूं कि thumbnail लगाने का ऑप्शन आपको तभी मिलेगा जब आप अपना YouTube channel को अपने मोबाइल नंबर से वेरीफाई करेंगे। तो पहले आपको अपना YouTube channel को अपने मोबाइल नंबर से वेरीफाई करना पड़ेगा, उसके बाद आपको thumbnail लगाने का ऑप्शन मिलेगा। तो कैसे कैसे करना है, कैसे thumbnail लगाना है, सारा चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों लाइव आप देखते जाओ, 100% आपके वीडियोस में thumbnail लगेगा, मैं गारंटी लेता हूं। तो कैसे करना है देखो यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल के यहाँ पर क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा। दोस्तों thumbnail लगाने के लिए आपको अपने YouTube videos में thumbnail लगाने के लिए पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा, ठीक है। उसके बाद thumbnail लगेगा शॉर्टकट तरीके से, लेकिन पहले आपको क्रोम एक बार ओपन करना होगा। तो यहाँ पर देखिए क्रोम ब्राउजर जैसे ओपन करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है। यहाँ पर सर्च बॉक्स में आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं youtube.com, या फिर दोस्तों डायरेक्टली अब यहाँ पर youtube के इस लोगो पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहां पर आपको क्लिक करना है ऊपर इस थ्री बिंदु पर, यहां पर देखते हैं थ्री बिंदु पर क्लिक करना है। अब उसके बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलता है डेस्कटॉप साइट। तो सिंपली आपको डेस्कटॉप साइट पर यहां पर क्लिक करना है। अब डेस्कटॉप साइट पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको अपना चैनल के लोगो पर क्लिक करना है यहां पर, ठीक है। तो चैनल लोगो पर क्लिक करना है, आपको दो नंबर में क्लिक करना है यूट्यूब स्टूडियो पर। तो YouTube studio पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने YouTube का स्टूडियो ओपन हो जाएगा, आपका YouTube channel का, ठीक है। अब यहां पर आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे कॉर्नर में जाना है। यहां पर एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग का आइकन, ठीक है। सेटिंग का आइकन थोड़ा सा जूम कर लेना है यहाँ पर। अभी इस सेटिंग आइकन पर मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। चलिए, तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको दो नंबर में एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है चैनल का, यहाँ पर देखते हैं चैनल का। तो सिंपली आपको चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जाना है कहाँ पर, यहाँ पर आपको जाना है फीचर एलिजिबिलिटी पर। पहले जो फीचर एलिजिबिलिटी मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन, दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन। तो आपको यहाँ पर दूसरे नंबर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो दूसरे नंबर ऑप्शन मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो देखते हैं मेरा यहाँ पर एनेबल दिख रहा है, यानी कि मेरा एनेबल हो चुका है, यानी कि मैं ऑलरेडी पहले अपने यूट्यूब चैनल को मोबाइल नंबर से वेरीफाई कर चुका हूं। तो अगर आपको नहीं पता है कि कैसे कैसे वेरीफाई करना है, आपको यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करके आप वेरीफाई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आ रहा कि कैसे वेरीफाई करना है, अगर आप जानना चाहते हैं डिटेल में, तो मेरे चैनल पर वीडियोस है, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पहले इस वीडियोस को देख लो, उसके बाद आप जाकर उस वीडियोस को देख लेना। अब दोस्तों देखिए, आप वेरीफाई जैसे कर लेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से एनेबल दिख जाएगा। अब ये हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपना क्रोम को कट कर देना है, आपको यहाँ से कोई जरूरत नहीं है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने YouTube channel का वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन करना है। वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, यूट्यूब का अपना एप्लीकेशन है, ठीक है। तो Y T studio application open करना है। इस एप्लीकेशन को जैसे ओपन करेंगे तो आपका यूट्यूब चैनल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ जो कि कैसे आपको thumbnail लगाना है, ठीक है। तो जैसे ओपन होगा तो आपका चैनल यहाँ पर दिख जाएगा इस प्रकार से। अब चैनल आपका दिखने के बाद दोस्तों आपको अपना लेटेस्ट वीडियोस पर thumbnail लगाना है। तो लेटेस्ट वीडियोस पर जाने के लिए क्या करना है, आपको कंटेंट वाली ऑप्शन पर पहले यहाँ पर क्लिक करना है। तो कंटेंट वाली ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका लेटेस्ट वीडियोस दिख जाएगा, जो कि देख सकते हैं मेरा अभी इस वीडियोस पर thumbnail नहीं लगा है। यहाँ पर देख सकते हो thumbnail नहीं लगा इस वीडियोस पर। तो लाइव में आपको लगा करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर क्या करना है, अपना एक वीडियो को ओपन करना है जिस पर thumbnail लगाना है। तो यहाँ पर चलिए मैं इस वीडियोस को ओपन कर लेता हूँ। इस वीडियोस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक पेंसिल का आइकन दिखेगा, यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में। तो सिंपली इस पेंसिल आइकन पर आपको क्लिक करना है। अब इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर फिर से इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। तो फिर से आपको यहाँ पर एक पेंसिल आइकन दिखता है, तो फिर से आपको इस पर यहाँ पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा और यहाँ पर आपको दिखेगा कस्टम thumbnail का। तो सिंपली आपको क्या करना है, कस्टम thumbnail पर क्लिक कर देना है। आपका गैलरी में जितना भी फोटोस है सारा फोटोस यहाँ पर दिख जाएगा। तो thumbnail कैसे बनाना है ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, आप उस वीडियो को जाकर देख लेना। प्रोफेशनल thumbnail बनाना सिखाया हूँ बहुत लेटेस्ट वर्जन में, ठीक है। तो उस वीडियो को देख लेना, आप अच्छी thumbnail बना सकते हो। बाकी अपना thumbnail को लगाने के लिए सिंपली आपका जो thumbnail बना हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है इस प्रकार से, तो thumbnail आपका लग जाएगा। बस आपको डन पर क्लिक कर देना, ऊपर जो मिलता है यहाँ पर डन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव पर। तो सेव पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका thumbnail यहाँ पर लग जाएगा, जो कि देख सकते हैं मेरा thumbnail यहाँ पर लग चुका है। इस प्रकार से आप thumbnail अपने वीडियोस में लगा सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरे वीडियोस में thumbnail लग चुका है। अब इस वीडियो को चलिए मैं आपको YouTube application में भी दिखाता हूं, जो कि मेरा thumbnail लग चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मैंने YouTube application open कर लिया हूं। यहाँ पर दोस्तों ये thumbnail मैंने अभी लगाया जो कि मेरे वीडियोस में लग चुका है। और यहाँ पर देखते हैं इसी thumbnail को मैं भी अटैच किया जो कि ये thumbnail मेरा वीडियोस में लग चुका है। तो इस प्रोसेस से आप thumbnail लगा सकते हो। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।